सर्वेभ्यो नमो नमः। आज हम लोग sanskrit me aveden patra कैसे लिखा जाता है उसके बारे में हम लोग देखेंगे। पत्र लेखन है अपने बड़े भाई की शादी में भाग लेने हेतु दो दिनों के अवकाश के लिए प्रधानाध्यापक को sanskrit में एक aveden patra लिखें। अब देखिए, एक जोड़ दिया है कि अपने बड़े भाई की शादी में भाग लेने हेतु दो दिनों के अवकाश के लिए प्रधानाध्यापक को sanskrit में एक aveden patra लिखें। अब यहाँ दो दिन रहे या तीन दिन रहे, चार दिन, पाँच दिन, अगर पाँच दिन रहेगा तो पंच दिवसस्य अवकाशार्थम, पाँच दिन के अवकाश के लिए। तो यहाँ कितना दिन कहा जा रहा है? दो दिन। तो चलते हैं हम लोग प्रारंभ में। अब यहाँ शुरुआत करते हैं, कहते हैं सेवायाम, सेवा में, सेवायाम सेवा में। लोग जानते हैं लता रूप चलता है सप्तमी एक वचन में लता याम, लता में। उसी तरह अकारांत है सेवा, तो सेवा सप्तमी एक वचन सेवायाम, सेवायाम सेवा में। क्या? श्रीमंतः प्रधानाचार्य महाभागा, श्रीमान श्रीमंतो श्रीमंतः, कैसे रूप चलता है? श्रीमान श्रीमंतो श्रीमंतः। प्राचार्य महाभागा, ये भी बहुवचन में है, इसको भी बहुवचन में ले लें। या सेवायाम श्रीमंतः प्रधानाचार्याः या प्रधानाचार्य अध्यापकाः, इसको दे सकते हैं। आगे स्पष्ट है, सेवायाम श्रीमंतः प्राचार्य महाभागाः। अब अपने इसके ठीक नीचे देना है अपने विद्यालय का नाम, अपने अपने विद्यालय का नाम। फिर आप इसके नीचे आएंगे, विषय लेंगे, किस कारण से आप छुट्टी ले रहे हैं, किस कारण से आप छुट्टी ले रहे हैं। अब देखिए, दिन द्वयस अवकाशार्थम, दो दिन का अवकाश, क्या कारण है? विषय में कारण लिखा जाता है कि दो दिन की छुट्टी हेतु, दो दिन के अवकाश के लिए। कितने दिन के अवकाश के लिए? दो दिन की अवकाश के लिए, द्वयस, दो दिन के अवकाश के लिए, अवकाशार्थम।
यहाँ पांच दिन रहता तो पंच दिवसस्य, स्पष्ट है, पंच दिवसस्य अवकाशार्थम। अब इसके ठीक नीचे आएंगे, अब लिखना है महाशयः, महोदयः, मान्यवरः, ये सब लिखना है। सविनयम निवेदनम अस्ति यत्, सविनय विनम्रता के साथ, विनम्रता पूर्वक निवेदन है कि, अस्ति मतलब है, यत् कि मैं अहम स्वज्येष्ठस्य भ्रातुः, मैं स्व मतलब अपने, ज्येष्ठस्य से ज्येष्ठ कहने से ही बड़ा भाई का बोध हो जाता है, ज्येष्ठ कहने से ही बड़े भाई का बोध हो जाता है, फिर भी यहाँ भ्रातु शब्द लिया गया। कहता अहम स्वज्येष्ठस्य अपने बड़े भाई के विवाहोत्सवे विवाह उत्सव में सम्मिलितम भवितुम इच्छामि, सम्मिलित होना चाहता हूँ। इस धातु है मूल इसका, इच्छामि होना चाहता हूँ। फिर से देखिए, सविनय विनम्रता पूर्वक निवेदन है कि मैं अपने बड़े भाई के विवाह उत्सव में सम्मिलित होना चाहता हूँ। अतएव इसलिए मैं अहम मतलब मैं विद्यालयम विद्यालय आगंतुम आने में असमर्थ अस्मि, असमर्थ हूँ। अतः मह्यम मुझे दिन द्वयस दो दिन, दो दिन की कब से कब तक है, दिनांक सात दो बाईस तह मतलब से आठ दो दो हजार बाईस पर्यंत मतलब तक अवकाशम अवकाश प्रदाय प्रदान कर उपकुर्वन्तु उपकार करें। स्पष्ट है? फिर से एक बार देख लीजिए। सेवायाम सेवा में श्रीमंतः प्राचार्य महाभागा, यहाँ अपने विद्यालय का नाम अब विषय में लिखना है। कितने दिन की छुट्टी है, दिन द्वयस्य अवकाशार्थम, दो दिन की छुट्टी के लिए। महाशय सविनय निवेदन है कि मैं अपने बड़े भाई के विवाह उत्सव में सम्मिलित होना चाहता हूँ, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ।
अतः मुझे दो दिन की अर्थात दिनांक सात दो बाईस से आठ दो बाईस तक पर्यंतम मतलब तक अवकाशम अवकाश प्रदान कर उपकार करें। स्पष्ट है। सविनयम निवेदनम अस्ति यत् अहं स्वज्येष्ठस्य भ्रातुः विवाहोत्सवे सम्मिलितं भवितुम् इच्छामि, अतएव अहं विद्यालयम् आगन्तुम् असमर्थः अस्मि। अतः मह्यं दिनद्वयस्य दिनांक सात दो दो हज़ार बाईस तः आठ दो दो हज़ार बाईस पर्यन्तम् अवकाशं प्रदाय उपकुर्वन्तु। अब देखिए इसके राइट साइड में लिखना है भवतः आज्ञापालकः छात्रः, ये छात्र के लिए है, भवतः आज्ञापालकः छात्रः। इसी तरह अगर बालिका के लिए लिखना है, छात्रा के लिए, तो क्या हो जाएगा, यहां लिख देते हैं भवत्याः आज्ञापालिका छात्रा, भवत्याः आज्ञापालिका छात्रा, ये छात्र के लिए, छात्रा के लिए। यहाँ भवतः आपका आज्ञापालक छात्र या भवदीयः शिष्यः, इसका भी प्रयोग कर सकते हैं, भवदीयः शिष्यः, इसका भी आप लोग प्रयोग कर सकते हैं। अब लेफ्ट साइड में दिनांक लिखना है, जिस दिन आप आवेदन पत्र दे रहे हैं उस दिन का दिनांक रहना है लेफ्ट साइड में, और इधर लिखना है, फिर नीचे लिखना है नाम, कक्षा दसवीं, अपना क्रमांक, इस तरह से लिखना है।